हेलो नमस्ते, welcome और welcome back to the educational channel of botanyadda में आप सभी का स्वागत है। गाइज आज मैं आपको bsc 3rdyear majorbotany जो है इसके अंतर्गत पेपर फर्स्ट के जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ। जैसा कि आप सभी की भारी मात्रा में डिमांड्स आ रही थी कि majorbotany के दोनों ही जो पेपर है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए, तो आज मैं आपके लिए जो majorbotany है Group-B के अंतर्गत दी गई है, इसके अंतर्गत आपके दो पेपर आते हैं, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। तो सबसे पहले मैं आपको पेपर फर्स्ट के जो कि है आपका कोशिका विज्ञान, पादप प्रजनन और जैव प्रौद्योगिकी, इसके जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ। ना केवल मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगी बल्कि इन सारे ही क्वेश्चन के आंसर भी देने वाली हूँ। सो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, एक एक पॉइंट मैं आपको इंपॉर्टेंट बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, यदि आप चैनल पर नए हो तो subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपको हर एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सभी कुछ कंटेंट जो है वो प्रोवाइड करती रहती हूँ। ठीक है, दूसरी बात, bsc 3rdyear जो majorbotany है इसका जो न्यू सिलेबस है वो मैंने आपको चैनल पर अपलोड कर दिया है। सो यदि आपने चेक नहीं किया है तो चेक कर लीजिएगा, आपको जो है वो ऊपर ही मिल जाएगा और ऊपर आई बटन में भी आपको इसकी लिंक जो है वो शो हो रही है। ठीक है, तो बिल्कुल न्यू और ऑथेंटिक सिलेबस मैंने आपको 24-25 का जो है वो डिटेल में एक्सप्लेन किया है। सिलेबस में मैंने आपको दोनों ही पेपर के जो है वो पेपर पैटर्न भी एक्सप्लेन किए हुए हैं, तो ध्यान से इनका जो सिलेबस है वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि यदि आपका सिलेबस मैच होता है तभी आप इन सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो majorbotany जो कि आपका Group-B के अंतर्गत दिया गया है, इसका जो पेपर फर्स्ट है इसका नाम है कोशिका विज्ञान, पादप प्रजनन और जैव प्रौद्योगिकी। इसको इंग्लिश में कहा जाता है cytology, plant breeding and biotechnology. ठीक है, सारे क्वेश्चन के आंसर दूंगी, सो डोंट वरी। इसके अंतर्गत जो है वो आपकी 5 यूनिट दी गई है। सो हम जो है वो पांचों ही यूनिट के एक एक करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। ठीक है, तो जो आपकी सबसे पहली जो यूनिट है इसका नाम है कोशिका विज्ञान। इसको सेल बायोलॉजी भी कहते हैं और इसको साइटोलॉजी भी कहते हैं, सो कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, तो स-, तो जो आपकी कोशिका विज्ञान है ये आपकी यूनिट फर्स्ट है। इसके अंतर्गत अब मैं आपको जो है वो 5 से 6 क्वेश्चन जो कि दूंगी और उनको आपको अच्छे से कर लेना है। ना केवल यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत बल्कि आने वाली 5 से 6 जितनी भी यूनिट दी गई है सभी के मैं आपको 5 से 6 क्वेश्चन दूंगी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, तो पहला जो आपका क्वेश्चन है वो है कोशिका से आप क्या समझते हैं, यानी सेल से आप क्या समझते हैं, इसकी संरचना, इसकी परिभाषा, इसका रासायनिक संगठन, ये आपको कर लेना है। Very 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 important question है आपका।
सेल यानी कोशिका से आप क्या समझते हैं, ठीक है। देन इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपका, कोशिका सिद्धांत से आप क्या समझते हैं। सेल थ्योरी दी गई है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक्सप्लेन इन सेल थ्योरी, और ये जो क्वेश्चन है आपका टू मार्क्स का आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। डोंट वरी, इनके आंसर मैं आपको सभी क्वेश्चन को देने के बाद बताऊंगी प्रत्येक यूनिट से, तो केवल अभी आप आंसर सुनते जाइए, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट और थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका को समझाइए। तो इसके अंतर्गत आपको क्या क्या करना है, जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका होती है, सबसे पहले आपको इनकी संरचना देख लेना है, ठीक है। प्रोकैरियोटिक कोशिका का स्ट्रक्चर कैसा होता है और यूकैरियोटिक कोशिका का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो सबसे पहली बात आपको देख लेना है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों ही कोशिका का स्ट्रक्चर, ठीक है। स्ट्रक्चर और डायग्राम दोनों के दोनों आपको देख लेना है, ठीक है। स्ट्रक्चर में आप डायग्राम का वर्णन करेंगे और डायग्राम यानी आप दोनों का जो है वो चित्र देख लेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, इन दोनों के बीच जो अंतर होता है, जो डिफरेंसेस होते हैं, मिनिमम पाँच से छह पॉइंट आपको जो है वो अच्छे से कवर कर लेना है। तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जो कोशिका होती है उसके अंतर्गत ये तीन टॉपिक आपको कवर करना है। इसके अलावा आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल से, ठीक है। तो ये हुआ आपका तीसरा क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट था। देन इसके बाद आता है fourth one of the most important question आपका प्लाज्मा झिल्ली। प्लाज्मा झिल्ली को कोशिका झिल्ली के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ से आपका पांच नंबर का क्वेश्चन बनता है, प्लाज्मा झिल्ली या कोशिका झिल्ली से आप क्या समझते हैं, इसके संरचना, इसके अंतर्गत पांच मॉडल दिए गए हैं, उन पांचों ही मॉडल को आपको करना है, साथ ही साथ इसके फंक्शन, इसके कार्य आपको कर लेने, ठीक है। तो प्लाज्मा झिल्ली से आप क्या समझते हैं, इसकी संरचना, इसके मॉडल डेनियल डेविसन मॉडल भी इसी के अंतर्गत दिया गया है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और इसके कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो ये जो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, यहाँ से आपका पांच नंबर का यानी लॉन्ग टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि पादप कोशिका भित्ति या प्लांट सेल वॉल को समझाइए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो सेल वॉल होती है, सेल वॉल सबसे पहले आपको देखना है कि सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति क्या होती है। इसके अलावा प्लांट सेल वॉल को आपको देखना है, प्लांट सेल वॉल का आपको स्ट्रक्चर देख लेना है, इसका फंक्शन देख लेना है और साथ ही साथ आपको इसका जो है वो रासायनिक संगठन देख लेना है।
ठीक है, तो ये पांच क्वेश्चन आपको कवर करना है। अब बात आती है इन सारे ही क्वेश्चन के आंसर की। तो चैनल पर जब आप जाएंगे तो आपको ये सारे ही क्वेश्चन के जो है वो आंसर अलग-अलग सेपरेट वीडियो में मिल जाएंगे। जैसे कि ये जो प्लाज्मा झिल्ली है, इसको मैंने आपको बहुत ही अच्छे से बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन किया है, साथ ही साथ मैंने आपको इसके नोट्स भी प्रोवाइड किए हुए हैं। ठीक है, तो प्लाज्मा झिल्ली के अंतर्गत मैंने आपको प्लाज्मा झिल्ली पूरी की पूरी एक्सप्लेन की है, प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, इसके अंतर्गत जो आपके चार से पांच मॉडल हैं वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किए। इसके अलावा जो जो आपके फंक्शन है वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किए हुए हैं। यदि आपको कठिनाई आएगी तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सभी टॉपिक्स की जो है वो लिंक भी दे दूंगी, जिससे आपको आसानी से सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। ठीक है, तो प्लाज्मा झिल्ली आपको चैनल पर इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, नोट्स भी मिल जाएंगे। इसके अलावा प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक कोशिका भी मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, आप जो है वो चैनल पर जाना, देख लेना, अच्छे से नोट्स बना लेना। ठीक है, इसके अलावा plant cell wall, plant cell wall को भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। इसके अलावा कोशिका और कोशिका सिद्धांत, ये भी आपको जो है वो मिल जाएगा। तो यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत आने वाले पांचों ही क्वेश्चन के आंसर आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगी, अच्छे से आप देख लीजिएगा, सभी के जो है वो नोट्स प्रिपेयर कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये हुई आपके यूनिट फर्स्ट कवर। इसके अंतर्गत ओनली ऑन आपको जो है वो ये पांच क्वेश्चन कवर कर लेना। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। नेक्स्ट यूनिट है आपकी कोशिकांग संरचना एवं कार्य, इंग्लिश में कहा जाता है cell organelles structure and function. कोशिका के अंदर जो जो कोशिका के कोशिकांग पाए जाते हैं उन सब के स्ट्रक्चर आपको करना है यूनिट सेकंड के अंतर्गत, और फंक्शन आपको करना है, कार्य आपको करना है। ठीक है, तो अब मैं बताती हूँ कौन कौन से आपको करना है जो कि इंपॉर्टेंट है, केवल और केवल उनको आप कर लीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, इसको परिभाषित कीजिए, इसकी संरचना, इसका स्ट्रक्चर, इसके कार्य आपको देख लेना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप कोशिका के कोशिकांग के अंतर्गत माइटोकॉन्ड्रिया को कवर करेंगे। क्या होती है इसकी परिभाषा, साथ ही साथ जो आपकी कोशिका होती है इसको जो है वो कोशिका का पावर हाउस क्यों कहते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आपके शॉर्ट टाइप मार्क्स में पूछे जाते हैं दो नंबर के। तो ये जो आपकी माइटोकॉन्ड्रिया है, यहाँ से आपको इसकी संरचना कर लेना है, इसके कार्य कर लेना है। ठीक है, इसके अलावा सेकंड क्वेश्चन है आपका क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट को परिभाषित कीजिए एवं इसकी जो है वो संरचना और कार्यों का वर्णन कीजिए। तो ये जो आपका क्लोरोप्लास्ट है ये क्या करता है, ये जो ये जो आपके प्लांट होते हैं, प्लांट के द्वारा जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के द्वारा ये पौधों को खाना बनाने में जो है वो हेल्प करता है, ठीक है। तो ये जो आपको क्लोरोप्लास्ट है ये भी आपको कर लेना है, इसकी संरचना आपको करना है, इसके कार्य आपको कर लेना है, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका केंद्रक और केंद्रिका। केंद्रक और केंद्रिका दोनों अलग अलग टॉपिक है। केंद्रक को कहा जाता है न्यूक्लियस और केंद्रिका को कहा जाता है न्यूक्लियोलस, ठीक है। तो केंद्रक और केंद्रिका दोनों के आपको स्ट्रक्चर कर लेना है, इनका आकार, कार्य, आकृति सभी कुछ आपको कर लेना है, ठीक है। बेसिकली आपको फोकस जो है वो इनकी संरचना पर और इनके कार्य पर ज़्यादा करना है। तो केंद्रक और केंद्रिका को भी आप देख लेंगे, साथ ही साथ मुझे आप बताएंगे नीचे कमेंट करके कि केंद्रक और केंद्रिका की खोज किसने की थी, ठीक है। दोनों के दोनों जो है वो दोनों के आंसर अलग है, केंद्रक की खोज किसी और ने की थी और केंद्रिका की खोज किसी और ने की थी। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि केंद्रक की और केंद्रिका की दोनों की खोज किस किस ने की थी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लाइसोसोम। लाइसोसोम, गाल्जी काय और अंतःद्रव्यीय जालिका पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में जो है वो पूछा जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका लाइसोसोम है इसको जो है वो आत्मघाती थैला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। गाल्जी काय भी आप कर लीजिएगा, गाल्जी काय भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपका एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से बनता है राइबोसोम, जिसे प्रोटीन की फैक्ट्री के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो राइबोसोम को भी देख लीजिएगा, संक्षिप्त टिप्पणी करके भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो शुरुआत के मैंने आपको जो चार क्वेश्चन बताए हैं, यहाँ से आपके दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे, चाहे फिर वो आपके लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में आए, चाहे फिर वो आपके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में आए, लेकिन यहाँ से आपका क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। तो जो जो मैंने आपको कोशिका के कोशिका अंग बताए हैं इनको अच्छे से आप कवर कर लीजिएगा। एक मिनट, इनके आंसर के बारे में भी मैं आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक्सप्लेन कीजिए या फिर समझाइए। सबसे पहला है साइटोस्केलेटन, दूसरा है सूक्ष्म तंतु, तीसरा है सूक्ष्म नलिकाएं। ये जो तीन टॉपिक है तीनों ही अलग-अलग टॉपिक है, तीनों ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और तीनों ही वेरी इजी टॉपिक है आपके, ठीक है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपका ज़रूर बनेगा, तीनों को अच्छे से देख लीजिएगा, पॉइंट वाइज इनके आंसर को आप कवर कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका एगोस्टिक पदार्थ क्या होता है, एगोस्टिक पदार्थ का संक्षिप्त विवरण दीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन बनेगा। इनके अंतर्गत आपको अनाज में जो स्टार्च, कौन कौन से अनाज होते हैं जिनमें स्टार्च पाया जाता है, क्रस्टल आपको देख लेना है, गोंद देख लेना है, रेजिन देख लेना है। ये चार टॉपिक आपको एगोस्टिक पदार्थ के अंतर्गत कवर कर लेना है, हाईलाइट करके आपके सिलेबस के अंतर्गत दिए गए हैं, ठीक है। तो छह क्वेश्चन जो कि आपको कवर करना है यूनिट सेकंड के अंतर्गत। अब बताती हूँ इनके आंसर के बारे में।
तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपका माइटोकॉन्ड्रिया, इसको मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, चैनल पर आपको मिल जाएगा। काफ़ी अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है और नोट्स भी प्रोवाइड किया हुआ है। क्लोरोप्लास्ट, इसको भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। केंद्रक और केंद्रिका, इसको भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, चैनल पर जाएंगे आपको सभी कुछ मिल जाएगा। लाइसोसोम, गोल्जी काय, राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका, ये सभी टॉपिक आपको जो है वो चैनल पर मिल जाएंगे। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये जो क्वेश्चन है इस बार आपके न्यू ऐड किए हुए हैं आपके सिलेबस के अंतर्गत। तो आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जो है वो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर प्रोवाइड कर दूंगी, एक्सप्लेन के साथ मैं आपको इनके आंसर प्रोवाइड करूंगी, ठीक है। बाकी ऊपर से जो मैंने आपको चार क्वेश्चन बताए हैं उनके आंसर आपको चैनल पर मिल जाएंगे। क्लियर हुआ आपको? चलिए तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। नेक्स्ट यूनिट है आपकी यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड का नाम है गुणसूत्र संगठन, और ये जो गुणसूत्र संगठन है इसे इंग्लिश में कहा जाता है क्रोमोसोमल ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ से आपका क्वेश्चन एक लॉन्ग टाइप बनेगा और एक शॉर्ट टाइप क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो चलिए इसके अंतर्गत अब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं गुणसूत्र संगठन यानी क्रोमोसोमल ऑर्गेनाइजेशन। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम से रिलेटेड, हर बार ही बनता है यहाँ से आपका क्वेश्चन, ठीक है। चाहे फिर वो गुणसूत्र में परिवर्तन से रिलेटेड बने या फिर आपके जो है वो स्पेसिफिक टाइप के गुणसूत्र से रिलेटेड बने या फिर सिंपली से आपका गुणसूत्री क्यों ना बने, लेकिन एक क्वेश्चन जरूर बनता है। तो पहला क्वेश्चन आपको कवर करना है, गुणसूत्र क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, इसके आकार, आकृति, प्रकार, गुण, संरचना, विशेषता एवं महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बहुत इजी टॉपिक है आपका, घबराइएगा मत, बहुत इजी टॉपिक है, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुणसूत्र की संरचना में बदलाव से उत्पन्न हुए परिवर्तन को समझाइए। जो गुणसूत्र की संरचना होती है उस संरचना में चेंजेस आने से कौन-कौन से परिवर्तन उत्पन्न होते हैं। बेसिकली चार टाइप के परिवर्तन जो है वो उत्पन्न होते हैं। सबसे पहला है विलोपन, दूसरा है डुप्लीकेशन जिसे दोहराव के नाम से भी जाना जाता है, तीसरा है ट्रांसलोकेशन जिसे स्थानांतरण के नाम से भी जाना जाता है, चौथा है आपका प्रतिलोमन। तो गुणसूत्र की संरचना में जब चेंजेस आता है तो ये चार टाइप के परिवर्तन उत्पन्न होते हैं, इनको आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है। ये जो ये जो आपके परिवर्तन है ये अलग-अलग टाइप से दो मार्क्स के भी आ सकते हैं। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुणसूत्र की संख्या में बदलाव से उत्पन्न हुए परिवर्तन को समझाइए। इन दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में बनेगा, चाहे फिर गुणसूत्र की संरचना में बदलाव से उत्पन्न हुए परिवर्तन आए या फिर गुणसूत्र की संख्या में बदलाव से हुए परिवर्तन आए। दोनों ही आपके अलग अलग क्वेश्चन है, संरचना में परिवर्तन और संख्या में परिवर्तन। ठीक है, तो जो संरचना होती है उसमें विलोपन, दोहराव, स्थानांतरण और प्रतिलोपन, ये चार टाइप के परिवर्तन आते हैं। और जो संख्या होती है इसमें एन्यूप्लॉइडी, पॉलीप्लॉइडी, यूप्लॉइडी, इस टाइप के चेंजेस जब आते हैं तो इनको ये सारे नाम जो है वो दिए गए हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका न्यूक्लियोसोम मॉडल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये जो आपका न्यूक्लियोसोम मॉडल है one of the most important question है। ठीक है, देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कैरियोटाइप और ईडियोग्राम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। दो नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही छोटा सा है आपका और इम्पॉर्टेंट है। देन इसके बाद fifth question very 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 important है आपका कोशिका चक्र या कोशिका विभाजन। इंग्लिश में इसको कहा जाता है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन से आप क्या समझते हैं, कोशिका चक्र से आप क्या समझते हैं, या फिर कोशिका विभाजन से आप क्या समझते हैं, इस टाइप का पाँच नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। ठीक है, इसके अंतर्गत आपको समसूत्री विभाजन कर लेना है और अर्धसूत्री विभाजन कर लेना है। ये दो विभाजन आपको देख लेना है, समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन, सेल डिवीजन यानी कोशिका विभाजन के अंतर्गत। ठीक है, चलिए अब मैं आपको इनके आंसर के बारे में बताती हूँ। तो सबसे पहला आपका जो क्वेश्चन है गुणसूत्र, इसका आपको जो है वो आंसर मिल जाएगा। एक ही वीडियो में मैंने आपको पूरा का पूरा गुणसूत्र जो है वो कवर कराया हुआ है। ठीक है, एक बात और गाइस जो कि मैं आपको लिखना भूल गई हूँ, ये जो गुणसूत्र है इसके अंतर्गत तीन टाइप के आपके स्पेशल गुणसूत्र पाए जाते हैं। सबसे पहला है आपका लैम्प ब्रुश, दूसरा है आपका पॉलीटीन और तीसरा है आपका बी, बी गुणसूत्र। ये तीन टाइप के गुणसूत्र आपके स्पेसिफिक गुणसूत्र होते हैं, इनको आपको कवर कर लेना है। दो नंबर का एक गुणसूत्र हर बार आपके एग्जाम में बनता है। ठीक है, और तीन टाइप के जो मैंने आपको स्पेशल गुणसूत्र बताए हैं इनको भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, तो चैनल पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, पहला जो क्वेश्चन है ये सारे के सारे टॉपिक मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं गुणसूत्र के अंतर्गत, नोट्स जरूर बना लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद सेकंड क्वेश्चन मैंने आपको बताया गुणसूत्र की संरचना में परिवर्तन, बहुत अच्छे से मैंने आपको ये चारों परिवर्तन एक ही वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं, देख लीजिएगा, ये टॉपिक आपका कवर हो जाएगा। देन इसके बाद थर्ड जो क्वेश्चन है आपका गुणसूत्र की संख्या में परिवर्तन, इसके अंतर्गत ये तीनों आपके चेंजेस मैंने आपको एक्सप्लेन किए हुए हैं, इसके अलावा और भी मैंने आपको एक्सप्लेन किए हुए हैं, सभी देख लेना आपको मिल जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा फोर्थ क्वेश्चन न्यूक्लियोसोम मॉडल बहुत अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, आपको चैनल पर मिल जाएगा। देन फिफ्थ क्वेश्चन आपका कोशिका विभाजन। ठीक है, तो ये पांचों के पांचों क्वेश्चन जाकर आप कवर कर लीजिएगा, अच्छे से आपको जो है वो समझ में भी आ जाएगा और नोट्स भी मिल जाएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। नेक्स्ट यूनिट है आपकी पादप प्रजनन, और जो पादप प्रजनन है इसको जो है वो प्लांट रिप्रोडक्शन या प्लांट ब्रीदिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये जो आपकी फोर्थ यूनिट है इस बार न्यू ऐड की हुई है। देखते हैं इसके अंतर्गत कौन कौन से टॉपिक आपके दिए गए हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, पादप प्रजनन से आप क्या समझते हैं, इसका महत्व एवं इसकी सीमाओं को संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सबसे पहला। देन इसके बाद पादप प्रजनन के अंतर्गत आपके सिद्धांत दिए गए हैं जो कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दोनों में से एक क्वेश्चन जरूर बनेगा, ठीक है। देन इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आपका, भारत में प्रमुख पादप प्रजनन कार्यक्रम को एक्सप्लेन कीजिए, और इसके अंतर्गत आपको केवल और केवल चार टाइप के कार्यक्रम कर लेना है। सबसे पहले चावल से रिलेटेड कार्यक्रम जो जो हो वो कर लीजिएगा, गेहूं से रिलेटेड, कपास से रिलेटेड और गन्ना से रिलेटेड। ये चार टाइप के प्रमुख पादप प्रजनन कार्यक्रम आपको भारत के अंतर्गत कर लेना है, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्थ क्वेश्चन, आधुनिक तकनीक अनुवांशिक विभिन्नता का उत्पादन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। जो आधुनिक तकनीक होती है उसकी अनुवांशिक विभिन्नता का उत्पादन पर आपको जो है वो वर्णन कर लेना है। ये आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। देन इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका, पादप प्रजनन के महत्वपूर्ण और अंतरराष्ट्रीय संस्थानों का वर्णन कीजिए। ये जो आपके पादप प्रजनन के राष्ट्रीय महत्वपूर्ण और अंतरराष्ट्रीय महत्वपूर्ण संस्थान है, ये भी आपका इस बार जो है वो फाइव नंबर का लॉन्ग टाइप क्वेश्चन दिया गया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, पादप प्रजनन, प्लांट ब्रीदिंग या प्लांट रिप्रोडक्शन जो आपका यूनिट है, ये पूरी की पूरी इस बार न्यू ऐड की हुई है। तो इसके सारे के सारे जो टॉपिक है इनको मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ आने वाली नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत, जिसमें मैं आपको ये जो पांचों ही क्वेश्चन है इनको कवर करा दूंगी। साथ ही साथ जो आपके पादप प्रजनन है इसके अंतर्गत जो जो मुझे और भी इंपॉर्टेंट लगे उनको भी मैं आपको कवर करा दूंगी, ठीक है। तो आने वाली नेक्स्ट वीडियो में इन सारे ही क्वेश्चन के आपको सॉल्यूशन मिल जाएंगे विथ नोट्स के साथ, ठीक है। इसके बाद अब हम चलते हैं हमारी फिफ्थ यूनिट की तरफ, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है और यहाँ से आपके क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी सारे आपके जो है वो क्वेश्चन बनते हैं। यूनिट फिफ्थ का नाम है आपकी जैव प्रौद्योगिकी और इंग्लिश में इसको कहा जाता है बायोटेक्नोलॉजी। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है पादप ऊतक संवर्धन और टोटीपोटेंसी को विस्तार पूर्वक समझाइए। Very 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 important question है आपका।
ये जो पादप ऊतक संवर्धन है, प्लांट टिश्यू कल्चर इसे इंग्लिश में कहा जाता है, और टोटीपोटेंसी को पूर्ण सततता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। पूर्ण सततता हिंदी में कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं टोटीपोटेंसी। दोनों के दोनों जो टॉपिक है ये आपका जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। अभी जस्ट एग्जाम हुआ था पिछले ईयर का, उसमें भी आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसको मैंने आपको काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, देख लीजिएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये वीडियो अच्छा भी लगा है। और इसके अंतर्गत जो मैंने आपको नोट्स दिए ना, आप बिलीव नहीं करेंगे, बहुत ही अच्छे से मैंने आपको अरेंज करके नोट्स दिए हैं, तो ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा। पादप ऊतक संवर्धन से रिलेटेड और टोटीपोटेंसी से रिलेटेड दोनों के दोनों आपके टॉपिक कवर हो जाएंगे। मिनिमम 25 से 27 मिनट की वीडियो है आपकी पादप ऊतक संवर्धन की, लेकिन ये जो वीडियो है आपके दोनों के दोनों टॉपिक कवर करा देगी, साथ ही साथ आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद अब हम चलते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी के औजार एवं तकनीकों का वर्णन कीजिए। ये जो पुनर्योगज डीएनए है ये भी आपका इंपॉर्टेंट है और इसके अंतर्गत जो जो आपके औजार दिए गए हैं, तकनीकें दी गई हैं, उनको आपको जो है वो कर लेना है, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पीसीआर। पीसीआर से आप क्या समझते हैं, इसकी क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। तो इसकी जो मैकेनिज्म है, इसकी जो क्रियाविधि है वो इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ पीसीआर की फुल फॉर्म मैं आपको बता देती हूँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछी जाती है। सो पीसीआर की फुल फॉर्म होती है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ठीक है। ये होती है पीसीआर की फुल फॉर्म जो कि आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछी जाती है। और ये जो पीसीआर है ये आपका 3 नंबर का आपके एग्जाम में बनता है। देन इसके बाद next one of the most important question है आपका डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से आप क्या समझते हैं, इसके यूजेस और इसकी क्रियाविधि आपको देख लेनी है। मात्र दो टॉपिक अच्छे से कवर कर लीजिएगा। सबसे पहले इसके यूजेस, इसके उपयोग, दूसरी बात इसकी मैकेनिज्म, इसकी क्रियाविधि, मात्र यही पूछी जाती है आपकी। 5 नंबर का क्वेश्चन है ये आपका डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ठीक है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम चलते हैं। ये जो आपका फिफ्थ क्वेश्चन मैं दे रही हूँ, यहाँ से 100% आपका एक क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। सबसे पहला है क्लोनिंग वेक्टर और इसके टाइप्स आपको कर लेने हैं, मात्र इतना ही देखिएगा क्लोनिंग वेक्टर क्या होता है और इसके प्रकार को देख लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपका जीन और जीन के जितने भी प्रकार दिए हुए हैं, स्प्लिटिंग जीन, ओवरलैपिंग जीन, ये सारे प्रकार आप देख लीजिएगा जीन के अंतर्गत, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जीनोमिक या जीन लाइब्रेरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जैव प्रौद्योगिकी और इसकी उपलब्धियां। ये जो आपके चार क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं, इसमें जो जीन टॉपिक है ये मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, देख लीजिएगा, चैनल पर आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, बहुत ही अच्छे से मैंने आपको सारे एक एक करके जीन जो है वो कवर कराए हुए हैं। देन इसके बाद जो आपका पादप ऊतक संवर्धन है और टोटीपोटेंसी है, इसको भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। इसके बाद बात आती है ये और भी बाकी सारे क्वेश्चन की, जैसे पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी, पीसीआर, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, क्लोनिंग वेक्टर, जीनोमिक या जीन लाइब्रेरी या फिर जैव प्रौद्योगिकी। ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये आपको एक एक करके इनके आंसर मिलने वाले हैं। ठीक है, तो ये हुई आपके कुछ इस टाइप की सारी की सारी पांचों की पांचों यूनिट और इनके अंतर्गत आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपको वीडियो क्लियर हुई होगी। कोई भी डाउट हो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पेपर सेकंड जो कि Group-B के अंतर्गत majorbotany में दिया गया है, इसके जो है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching, keep on learning.